स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का M Techno चैनल में। और आज की जो वीडियो रहेगी फ्रेंड्स वो Cutting टूल से संबंधित रहेगी, यानी कि Cutting टूल से संबंधित 25 क्वेश्चनों की आज वीडियो रहेगी। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर गवर्नमेंट एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन शुरू करते हैं फ्रेंड्स। फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है होल को फिनिश करने और थोड़ा सा बड़ा करने वाले Cutting टूल को क्या कहते हैं। जो फ्रेंड्स होल को फिनिश के साथ साथ थोड़ा सा बड़ा भी करता है उस Cutting टूल को किस नाम से जाना जाता है। तो इसमें जो फ्रेंड्स पूछा गया ये है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है रीमर। रीमर ही होलिंग होल करने के बाद ड्रिल से होल किया गया है, उसके बाद उसे फिनिश और थोड़ा सा बड़ा करने के लिए रीमर का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है निम्नलिखित में से किस धातु को रीमिंग करते समय कूलेंट की आवश्यकता नहीं होती। पूछा गया है कि किस धातु की रीमिंग की जाती है तो उसमें कूलेंट की आवश्यकता नहीं होती। तो कास्ट आयरन जो होता है फ्रेंड्स उसमें कूलेंट डालने की ज़रूरत नहीं होती रीमिंग करते समय, या किसी भी अन्य ऑपरेशन करते समय उसमें कास्ट आयरन में कूलेंट डालने की कोई आवश्यकता नहीं होती, उसमें सूखी एयर हवा का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है बाहरी थ्रेड काटने वाले टूल को कहते हैं। जो बाहरी थ्रेड यानी कि बाहरी डाई पे जो थ्रेड बनती है, काटी जाती है, उसके लिए किस टूल का प्रयोग किया जाता है। जब भी फ्रेंड्स बाहरी डाई पे किसी बाहरी रोड पर थ्रेड थ्रेडिंग करनी हो तो उसके लिए डाई का प्रयोग किया जाता है। और जब भी अंदरूनी यानी कि आईडी में हमें अगर थ्रेडिंग करनी हो तो उसके लिए टेप का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि डाई का प्रयोग हम बाहरी थ्रेड काटने के लिए यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है खराब व जंक लगी थ्रेड को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है। तो जब भी फ्रेंड्स खराब और खराब थ्रेड या जंक लगी हुई थ्रेड होती है उसे साफ करने के लिए हमेशा डाई नट का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया किसी टूटे हुए टेप को बाहर निकालने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। यानी कि माना फ्रेंड्स किसी होल में टेपिंग करते हुए टेप टूट गया तो उसे बाहर निकालने के लिए किसका प्रयोग करेंगे। तो जब भी फ्रेंड्स किसी होल में टेप टूट जाता है तो उसको बाहर निकालने के लिए टेप एक्सट्रैक्टर का प्रयोग करते हैं, टेप एक्सट्रैक्टर का प्रयोग करते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया कॉपर या एल्यूमिनियम की टेपिंग के लिए किस कूलेंट की सिफारिश की जाती है। तो जो एल्यूमिनियम और कॉपर में जब भी टेपिंग की, की जाती है या फिर उसकी कटिंग की जाती है तो उसमें हमेशा मिट्टी का तेल प्रयोग किया जाता है, कूलेंट के रूप में मिट्टी का तेल यूज़ किया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा कि कॉपर और एल्यूमिनियम की टेपिंग के लिए मिट्टी के तेल का यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया ट्विस्ट ड्रिल की बॉडी की संपूर्ण लंबाई में बने ग्रुप को कहते हैं। जो ट्विस्ट ड्रिल होता है फ्रेंड्स, उसकी जो बॉडी होती है उसमें जो संपूर्ण लंबाई में ग्रुप कटे हुए होते हैं उन ग्रुप्स को क्या कहते हैं? तो उनको फ्रेंड्स ड्रिल का जो हिस्सा होता है उसको फ्लूइड्स कहते हैं। फ्लूइड्स के नाम से ही उन ग्रुप ग्रुपों को जाना जाता है और उन ग्रुप के ऊपर एक मार्जिन, एक और सफ़ेद पट्टी सी लगी हुई होती है, उसको मार्जिन के नाम से जाना जाता है। तो ट्विस्ट ड्रिल की जो बॉडी में संपूर्ण लंबाई में जो बने ग्रुप होते हैं उनको फ्लूइड्स कहा जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया मशीन के स्पिंडल की नोज से टेपर सेंक वाले टूल को निकालने के लिए वेज जैसा एक टूल प्रयोग में लाया जाता है, इसे क्या कहते हैं? तो जो मशीन की सेंक या स्पिंडल जो ड्रिल चक होता है फ्रेंड्स, उसमें अगर हम ड्रिल स्लीव जो होती है उसको बाहर निकालने के लिए ड्रिल डिप्ट का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर रहेगा फ्रेंड्स वो ड्रिल डिप्ट रहेगा, इसमें ऑप्शन डी करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया एक होल जो कि कंपोनेंट की पूरी गहराई तक आर पार नहीं बनाया जाता उसको क्या कहते हैं? जब भी फ्रेंड्स किसी पीस में या किसी जॉब में ड्रिल आदि आदि हो आदि गहराई तक उसमें ड्रिल माना जाता है तो उसको ब्लाइंड होल के नाम से जाना जाता है। जब भी संपूर्ण गहराई में आर पार किसी होल को नहीं किया गया है, आधी लंबाई तक उस होल को मारा गया तो उसे ब्लाइंड होल के नाम से जाना जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मोस्ट टेपर वाले ड्रिल स्लीव या सॉकेट में पाई जाती है जिन्हें नंबर की रेंज में एम टी वन से एम टी सिक्स होती है। निम्नलिखित में से एम टी फोर किस साइज के लिए होती है? तो जब जब भी फ्रेंड्स ये एम टी फोर होती है, ये एम टी फोर हमेशा इकतीस पॉइंट फाइव एम एम से अधिक साइज और पचास एम एम तक की ड्रिल जो होते हैं उनके लिए उन पे जो हॉल में जो टेपर बनाया जाता है, उन ड्रिल के सेंग में जो टेपर बनाया जाता है तो उन उनमें जो होता है एम टी फोर नंबर का ड्रिल साइज पाया जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक प्रोसेस में शार्प एज वाले टूल के द्वारा धातु की सरफेस से बहुत छोटे चिप्स के रूप में धातु को काटा जाता है, इस टूल को क्या कहते हैं? जब भी फ्रेंड्स हम शार्प एज के साथ टूल की टूल के द्वारा धातु की सरफेस को छोटे छोटे कणों में चिप्सों के रूप में धातु को काटा जाता है तो उसको उसे हमेशा स्क्रैपर से खुरचा जाता है, तो वो छोटे छोटे कणों में धातु को काटता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कि स्क्रैपर से ही हम चिप छोटे छोटे कणों के रूप में धातु को काट सकते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फाइल का कटिंग एक्शन किस पर निर्भर करता है? फाइल का कटिंग एक्शन फ्रेंड्स कट के प्रकार और दांतों की स्कैनिंग पर भी, और फाइल के दांतों की व्यवस्था पर भी, और फाइल का जो साइज और आकार होता है उस पर भी निर्भर करता है कटिंग एक्शन। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कि उपयुक्त सभी।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हेक्सा ब्लेड के दांतों को किस कारण से डल हो जाते हैं? जब भी फ्रेंड्स हेक्सा ब्लेड के जो दांतें होती हैं वो घिस जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं तो उसके लिए हमेशा हाई स्पीड और प्रेशर का भी फ़र्क पड़ता है। और रिटर्न स्ट्रोक के दौरान प्रेशर न हटा, माना हेक्सा ब्लेड जो है कटिंग करते हुए आगे गया और पीछे लड़ते हुए वापस आया तो उसमें भी उसका असर डल पड़ने का हो जाता है। और कूलेंट का प्रयोग ना करना, कूलेंट का अगर हम यूज़ नहीं कर रहे हैं तो तब भी ये समस्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई एक भी होगा तो हेक्सा के जो ब्लेड के दांते हैं वो डल हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फाइल के फेसों को थोड़ा सा कॉन्वेंट कॉन्वेक्स बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं है? फाइल के जो फेस होते हैं फ्रेंड्स उन्हें थोड़ा सा कॉन्वेक्स बनाने के लिए फाइल के फेस और जॉब की सरफेस के बीच जो घर्षण बढ़ान बढ़ाने को होते हैं उसके कारण वो मेन कारण नहीं है। उसमें जो मेन कारण है वो यही नहीं है कि उसके दांत जो थोड़ा फेस है, फेस जो है फाइल के वो थोड़ा सा कॉन्वेक्स बनाने के लिए फाइल के फेस और जॉब के सरफेस के बीच घर्षण को बढ़ाना ये कारण नहीं है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया है किस कारण से किया हुआ सुराग सेंटर से आउट हो जाते हैं। जब भी फ्रेंड्स किसी जॉब पर सुराग करते हैं तो वो सेंटर से आउट हो जाते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड्स या तो वर्क पीस जो है वो क्लैंपिंग सही नहीं है, थोड़ा बहुत आउट है, सही तरीके से नहीं बना, या फिर वर्क पीस में ब्लो होल पहले से ही कोई हॉल है अंदर, उसके कारण भी आउट हो सकता है, या फिर ड्रिल के chizal एज को सही बैठाने के लिए सेंटर पंच के निशान की गहराई कम है। सेंटर पंच जो मारा हुआ वो कम गहराई का मारा हुआ उसका भी असर पड़ सकता है कि सेंटर आउट हो सकता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कि उपयुक्त में से कोई भी एक कारण हो सकता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा पदनाम फाइल के ग्रेड को इंगित नहीं करता। तो कौन सा है पदनाम जो फाइल के ग्रेड को इंगित नहीं करता है फ्रेंड्स? तो जिसमें फर्स्ट कट है वो कभी भी फाइल के ग्रेड को इंगित नहीं करता, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एल्यूमिनियम की चिपिंग करने के लिए फ्लैट chizal का कटिंग एंगल होता है। तो एल्यूमिनियम की जब भी फ्रेंड्स चिपिंग करते हैं यानी कि chizal से हम उसे खोदते हैं, कटिंग करते हैं, तो जो उसका एंगल है वो एंगल 35 डिग्री होता है, यानी कि 35 डिग्री हो रखा जाता है एल्यूमिनियम की चिपिंग करते समय chizal का कटिंग एंगल 35 डिग्री रखा जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा मटेरियल रास्प कट फाइल द्वारा काटा जा सकता है? तो रास्प कट के द्वारा हमें कौन किस मेटल की फाइलिंग हम कर सकते हैं ये पूछा गया फ्रेंड्स इसमें। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा कि रास्प कट फाइल से हम लकड़ी की कटिंग कर सकते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित स्क्रैपरों में से किसका प्रयोग बियरिंग बुश पर स्क्रैपिंग करने के लिए किया जाता है? जो बियरिंग बुश होते हैं फ्रेंड्स, उन बुशों पर हमें स्क्रैपिंग यानी कि उसमें से हमें थोड़ा थोड़ा धातु को कम करना है, तो उसके लिए हम किस स्क्रैपर का प्रयोग करेंगे? तो उसके लिए फ्रेंड्स हमेशा हाफ राउंड स्क्रैपर का यूज़ किया जाता है कि बियरिंग के बुश जो होंगे वो राउंड के होंगे और राउंड में हाफ राउंड का ही हम वहाँ यूज कर सकते हैं स्क्रैपिंग के लिए। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित कूलेंट में से किसका प्रयोग एल्यूमिनियम वर्क पीस की रीमिंग करने के लिए किया जाता है? किस कूलेंट का यूज हम एल्यूमिनियम की पीस की रीमिंग के लिए यूज करेंगे? तो उसके लिए फ्रेंड्स हमेशा हम मिट्टी के तेल का प्रयोग करते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, डबल कट फाइल का प्रयोग किस पर फाइलिंग के लिए प्रयोग किया जाता है? तो जो डबल कट फाइल होती है फ्रेंड्स, जिन पर डबल कट होती हैं उनको डबल कट फाइल के नाम से जाना जाता है। तो उन फाइलों का प्रयोग हम किस पर करते हैं? तो उसके लिए फ्रेंड्स हम स्टील का यूज, स्टील पर ही, स्टील के मेटल जॉब पर हम डबल कट फाइल का प्रयोग करते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फाइल में सेकंड कट का प्रकार होती है। जो फाइल की जो सेकंड कट होती है फ्रेंड्स वो ग्रेड के अनुसार दिखाई गई होती है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फ्लैट chizal की बॉडी प्रायः किस आकार की होती है? जो फ्लैट chizal होती है फ्रेंड्स उसकी बॉडी अष्टभुजा का आकार की होती है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन C D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया कीवे काटने वाली chizal कौन सी होती है? तो जो कीवे काटती है फ्रेंड्स वो कैप chizal होती है, कैप chizal ही कीवे काटती है, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया स्नैगिंग एक क्रिया है जिसका प्रयोग धातु को हटाने के लिए किया जाता है। तो स्नैगिंग होता है जो फ्रेंड्स वो ग्राइंडिंग के द्वारा की जाती है, ग्राइंडिंग के द्वारा ही स्नैगिंग क्रिया करते हैं तो उससे हम मेटल को, धातु को हटा सकते हैं, तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा फ्रेंड्स।